निश्चानी बैस अब सही है पता ही नहीं जो भी ड्रॉइंग मुझे पसंद नहीं आ रही थी वो मैं बिना दिखे डिस्ट बिन में डाले जा रहा था और वो भी बिल्कुल निशाने पर यह लो मैं क्या करूँ अभी तो तुमने बताया ना तुम कर सकते हो तो लो इसे करके दिखाओ इसे डस्ट बिन में डालो और अगर नहीं कर सकते तो अगर नहीं कर सका तो क्या तुम्हें मेरी साथ ओपिस ओपिस खेलना होगा यह तो गया काम से चिपचाप अपनी कप पर ध हम क्ले लेकर आए है क्या हुआ कर दिकाया क्या सुना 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 मुझे दर्द हो रहा है माप कर दो आगे से ध्यान रखना मसाओ तुम कितने अच्छे हैं बहुत बढ़िया सच में मसाओ इसी भी टाल दो तरके दिखाओ ना इसी भी पेगो अच्छा थी जाल दो अभी करता हूं अरी वह मसाओ तो बहुत पापलर हो गया अरे हां मसाओ को देखो तो वो बसे तुक मैंने कहा था ना अरे मेरी बात सुनो इसने यह जान बूच कर नहीं किया है लेकिन इसने मुझे दो बार हमला किया है अरी नहीं यहाँ पर क्या हो रहा है प्लीज लड़ो मर हम सबको अमनों शांती के साथ रहना चाहिए क्यूं सही कहा न हाँ सही कहा एक अलग तरह कि कॉमपटिशन की बारे में तुम्हारे क्या खयाल है क्या कहा कॉमपटिशन अगर मसाओ जीत गया तो तुम भूल जाना कि उसने तुम पर फेपर फेगा था क्यूं ठीक है न अगर मैं जीत गया तो मैं नहीं भूलूंगा मेरे खैल से भूल जाना सही रहेगा पपीता जो भी हो मैं इसे नहीं चोड़ूंगा अगर मैं चीता तो तुम हमेशा के लिए मेरे असिस्टेंट बन जाओगे अरे चीता ऐसी बाते क्यों कर रहा है अब पता नहीं मसाओ का क्या होगा मसाओ पर मुझे पूरा भरोसा है ठीक है देख लेते है अगर मसाओ नहीं चीता तो क्या होगा फिक्र मत करो मसाओ को कोई नहीं हरा पाएगा और संगीता क्या तुम तैयार हूँ मेरा नाम संगीता नहीं चीता है चीता ठीक है चीता ता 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 मेरा नाम चीता है और देखो मेरा मुकाबला तुम से नहीं है सर प्लीज आईए हाई इसने तो अपने सर को भी बुला लिया अगर मसाओ नहीं जीता तो क्या होगा मुझे नहीं लगता कि मसाओ इन से जीत पाएगा देख लेंगे कमाल देखो यह तो तयारी के साथ आया है बता नहीं क्या होगा यह देखो हम सब तयार है गेम बस शुरू ही होने वाला है देखना ये है कि आखिर जीतेगा कॉल हम बताएंगे आखो देखा हाल तो अब रूल्स की बारी पहले मैच में पेपर को दीवार के उस पार फेंकना होगा और पेपर फेंकने वाले को दस्विन दिखाई नहीं देगा खिलारी टेंशन में है अरीबा देखा उसने कर दिखाया अब तुम्हारी बारी है मसाओ बर्फ की तरह जम गया है वो हिल भी नहीं पा रहा आगे क्या होगा देखते हैं इस बारे में तुम क्या कहते हो मसाओ हिल क्यों नहीं रहा है मसा तुम घबराना नहीं तुम कर सकते हो अब क्या हुआ डर क्यों रहे हो देखो हम सिर्फ 10 तक ही काउंट करेंगे अरे नहीं 10 11 12 तुम आगे दौट नहीं लग सकते क्या ये निशान तक पहुंचेगा तुम का निशान एक तम सही है क्या कहा अब तुम्हें पेपर को टेबल के नीचे से डस्ट मिन में डालना होगा है ऐसा तो होई नहीं सकता हाँ मेरी सीख्रिट टेखनी इस बारे में तुमारा क्या कहना है उसने कागस को रगड़ा और उस वजे से वो तेजी से निशाने पर पहुच गया मसाब तुम इसके नकल क्यों नहीं करते ही लेकिन यह इतना भी आसान नहीं है सर की बीस साल की ट्रेनिंग को तुम लोग कम मत समझो मसाब यह कर सकता है मैं बताता हूँ पहले इसे अपनी साथ पर रखाँ अब उसे अपनी दोनों हादों से पकड़ लो ठीक है उसे जोर से दबाते हुए जोर दबाते हुए जोर से दबाते हुए यह मैंने कर दिखाए अरी बार मसाब तुमने तो कभाय कर दिया है तुमने सीक्रेट टेकनीक सीख ली यह क्या इस पच्छे ने मुझे देखकर मेरी 20 साल की टेकनीक सीख ली अब यहां से डस्ट मिन में डालना होगा बहुत दूर है तो क्या तुम यह कर पाऊगे यह बहुत ही मुझे तुम मेरे सार जीत गए मसाब तुमें किसी भी हालत में जीतना है ठीक है यह लो दूसरी सीक्रेट टेकनीक यह लो यह लो जह लो ँब यह लो लो कुछ ज्यादा ही जोर लगा दिया कुछ जादा ही जोर लगा दिया तो आप फैसला होई ही गया लेकिन यह ऐसे चाहिए नहीं सकता अरे यह तो मेरी ट्रीम टेक्निक स्वेलो बैक है मैं हार जाओंगा मताओ तुम्हें कर दिका है रेक वैल कर दिये मुझे तो यकीनी नहीं हो रहा मैं जीत किया ये मैं जीत किया मुझे और पैकना है मुझे और पेपरिस दो और दो ये देखा अरे ये क्या